गुड मॉर्णिंग ओलुप्यू आज हम एक क्रिया क्लाव करेंगे यह क्रिया क्लाव है इसे बच्चों का सरवांगीन दिकास होगा बच्चों का जो स्रीर होता है वो पंचमा भूतों से बना होता है उसमें से एक है पानी बच्चे को अट्रेक्ट करता है घर्मी के मौसम की आक्टिविटी है यह लोकडाउन के कारण हमें घर में वेजनी पड़ रही है तो आप से मैं रोद करूँगी कि इसको जरूर करवाए और इसको हलके में ना ले दो बोतल नहीं एक बोतल खाली और एक में पानी तो इसमें हम बच्चे से बोलेंगे कि वो बोतल से दूसरी बोतल में डाओ है इससे क्या होगा दो तीन वार्स को रिपीट करें इससे क्या होगा एक तोंब बचके के एक आग्रता बढ़ेगी और उसकी ज्यानेंद्रियों कर्मेंद्रियों का विकास होगा थेक हैं तो इसकी वीडियो और और बनाए और वटसाफ ग्रूप पे भी सि कुछ चीजे बच्चा नोट करेगा कुछ चीजे पानी में दूब जाएंगे वो भी दूब गई évidemment कुछ चीजे पानी में तैर जाएगी को यह देख यह करेगा बच्चा के कुछ चीज यह जोकास होगाएं इस जी आपना होगा पत्थर का टुकडा होगा यह ऐसे यह ऐसे चोटी मोटी चीज़ें हमारे फरके आसपास होगी तो वह हम फानी में डालेंगे कुछ लककर होगा कुछ प्लास्टिक होगा कुछ रबर होगा तो कुछ दूबाने से भी नहीं डूबेगी और कुछ अपने आपसे डूब जानेगे यह देखो मैं एक ग्रेव से डाला वह भी डूब गया कुछ काबज की डूबड़ी डालेंगे ऐसे कुछ हमारे आसपास जो भी चीज़ होगी वह सब उसमें डाल देगी ठीक है तो इससे बच्चा क्या देखेगा कि कुछ चीज़े डूबाने से भी नहीं डूबेंगी व कुछ डूब जाएगी जो हलकी चीज़े होगी वह डूब जाएगी और जो भारी चीज़े होगी तैरेगी ऐसा करने से बच्चे को जो ग्यान होगा खुसी की अनुभूती होगी आनंद की अनुभूती होगी और इससे वह सीख लेगा कि हलकी चीज़े है वह तैरती है और और भारी चीजी है जो वो डूब जाती है इसे डूबना और तैरने का भी उसको जो बोध है वो कलियर हो जाएगा तो यह अक्टिविटी जरूर करवाएं और बच्चों को खेल खेल में इस तरह को सीखने के लिए प्रेडित करें बढ़न ना माने बोतल से बोतल में पानी ड प्रेडित करिए झाल कर दो को खेलं को गलाएगा जबफडिर दबने बढ़ना वीतरा में इस तरह कंप